दोस्तों जय श्री राम, वंदे मातरम। मैं Aman kaushik फिर से एक नई video में आप सभी किसान भाइयों का YouTube channel online kishan में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज की इस video में मैं मिर्च के ऊपर एक डेडिकेटेड video बना रहा हूं, जिसमें हम आपको बताने वाले हैं कि मिर्च के ऊपर एक गंभीर समस्या आती है dieback, या इसको चिनापोरा डिसीज़ के नाम से जानते हैं। ये डिजीज़ जो है मेनली एक फंगस की वजह से होती है। इसके नियंत्रण के लिए हमें कौन सी दवाई का स्प्रे कैसे शेड्यूल में लेनी चाहिए, तो उसकी जानकारी के लिए इस video को आपको लास्ट तक देखना होगा। और चैनल में नए हो तो लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन नीचे आ रहा होगा, उसे दबाकर बेल नोटिफिकेशन ऑन करना होगा, ताकि आने वाली हर एक वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। चिनापोरा जो डिसीज़ है या dieback जो डिसीज़ है किसान भाइयों, ये मिर्ची, शिमला मिर्ची दोनों प्रकार की जो मिर्च है उसमें हमको देखने मिलती है। इसके जो प्रारंभिक जो लक्षण हैं हमको dieback के, इस प्रकार आप देख सकते हैं। ये जो ऊपर से ये जो ये आप देख रहे हैं मेरे हाथों में ये जो स्टेम है, यहाँ से ये सूखना स्टार्ट होता है। धीरे धीरे ये सूख कर इस प्रकार आप देख सकते हैं ये जो टहनी है ये पूरी तरह से सूख चुकी है। ये फंगस की वजह से मेनली होती है, तो इसके लिए हमें फंगीसाइड का स्प्रे लेना होगा। तो मैं और आपको इसके लक्षण दिखाना चाहूँगा। जैसे ये, ये प्लॉट मिर्ची का प्लॉट है, जैसे इस मिर्ची में देख रहे हैं ये वाली टहनी जो है पूरी तरह से सूख गई है। ये धीरे धीरे जब इसके आ, प्रकोप हमारी फसल में अधिक होती है तो ये पूरी जो फसल है इस प्रकार आप अभी मैं आपको दिखाना चाहूँगा इस video में आप देख सकते हैं ये कैसे ये पूरी तरह से सूख रही है। ये तो ये बहुत ज़्यादा गंभीर समस्या है। चिनापोरा या dieback डिसीज़ की वजह से हमारी जो फसल है पूरी तरह से चौपट हो जाती है। इसमें फ्रूटिंग नहीं लगती है, फ्लावरिंग नहीं होती है, तो इससे जो नुकसान का अंदाज़ा लगाना बहुत ही मुश्किल है। आप देख सकते हैं किस प्रकार इस आ, मिर्ची की जो आ, प्लॉट है उसमें dieback जो डिसीज़ है वो बहुत ज़्यादा हो चुकी है। तो इसके नियंत्रण के लिए हमने क्या स्प्रे इस प्लॉट में किया है, तो उसके लिए आपको video को एक लाइक ज़रूर करना होगा। चैनल में नए हो तो लाल करके सब्सक्राइब का बटन नीचे आ रहा होगा, उसे दबाकर बेल नोटिफिकेशन ऑन करना होगा। मैनेजमेंट की अगर हम बात करें किसान भाई, उसमें आ, किस प्रकार से हमें इस इस रोग से उपचार निजात हमको आ, मिलेगी। कैप्टन जो है उसका बीज उपचार करके आप इसका निजात आप सीड बोर्न जो डिसीज़ है या बीज जनित जो बीमारियां हैं उससे आप निजात पा सकते हैं। अब इसकी अगर हम शेड्यूल की बात करें किसान भाइयों, तो हमें तीन जो शेड्यूल है स्प्रे का लेना होगा। तीन शेड्यूल हमें स्प्रे के तौर पे हमें पहले जब फ्लावरिंग आने से पहले, जिस प्रकार आप देख सकते हैं अभी फ्लावरिंग आई हुई है, तो जब फ्लावरिंग आने से पहले फ्लावरिंग आने से पहले हमें एक स्प्रे जो है फंगीसाइड का लेना होगा। उसमें हमें गैलीलियो सेंसा जो आ, आती है डूपॉन्ट कंपनी की, उसका लेना होगा। दूसरा स्प्रे हम जब कब लेंगे, जब ये फ्रू ये जो फ्लावर है फ्रूट सेटिंग होने लगेगी या जो फूल है फल में बदलने लगेगी, तो उस दौरान हमें दूसरा स्प्रे जो है जिनेप का लेना होगा।
जीनेप आप जानते होंगे एक फंगीसाइड है जीनेप या हेक्साजीनेप करके एक कॉम्बी आती है अवतार नाम की जो फंगीसाइड है वो, तो उस हेक्साजीनेप को आप ले सकते हैं दूसरा स्प्रे में। तीसरा तीसरा स्प्रे आपको कब लेना होगा किसान भाइयों, जब फ्रूट पूरी तरह से ये फ्रूट जो है आ, अपने साइज़ में आ चुकी होगी या फ्रूट जब आ गई होगी, या दूसरा स्प्रे के चार दिन बाद, चार दिन बाद आपको तीसरा स्प्रे आ, एक अच्छी फंगीसाइड का जिसमें आप ले सकते हैं किसान भाइयों सीओसी सीओसी कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का स्प्रे आपको लेना होगा। तो इन आ, तीन स्प्रे अगर आप लेते हैं तो ये जो dieback जो डिसीज़ है आ, मैंने जो बताया है, पहला स्प्रे आपको जब फ्लू फ्लावरिंग आने से पहले आ, उस स्टेज में लेना होगा। दूसरा स्प्रे जब ये फ्लावर आने के बाद जब ये छोटा फल छोटे-छोटे जैसे बनना स्टार्ट हो जाते हैं, इस प्रकार आप देख सकते हैं मेरे हाथों में, इस प्रकार की साइज़ में अगर फ्रूट आ चुके हैं तब आपको दूसरा स्प्रे लेना होगा। तीसरा स्प्रे जो है जब आ, दूसरा स्प्रे लेने के चार दिन बाद आपको सीओसी कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का स्प्रे लेना होगा। तो इससे आपको जो नियंत्रण है बखूबी अच्छे से आप dieback का कर सकते हैं। एक लास्ट में जो हाँ, मैं आपको उपचार बताना चाहूँगा किसान भाइयों, चूना जो खाने के लिए जो चूना यूज़ करते हैं, पान में जो खाने के लिए जो पान जो खाते होंगे वो जानते होंगे, वो चूना जो है आसानी से आपके दुकानों में मिल जाएगी। तो उसका स्प्रे हमें dieback के नियंत्रण के लिए कर सकते हैं। लेकिन आपको बताना चाहूँगा ये रिकमेंडेड नहीं है, ये कोई वैज्ञानिक या रिकमेंडेड नहीं है, एक एक्सपेरिमेंट हुआ था जो किसान ने किया हुआ है, उसको मैं आपको बताना चाहूँगा। आप अगर नहीं किए हैं तो आप छोटे से एक स्प्रे का ट्रायल ले सकते हैं dieback अगर आपके खेतों में, मिर्ची की खेतों में आपको दिख रही है तो सौ पचास से सौ ग्राम जो खाने की जो चूना आती है, जो पान में हम यूज़ करते हैं, पान जो खाते हैं वो जानते होंगे, तो उस चूना का उपयोग हम बीस लीटर पानी में पचास से सौ ग्राम जो खाने की चूना होती है उसको स्प्रे करेंगे तो आ, जो dieback डिसीज़ है उसका नियंत्रण हम आसानी से कर पाएंगे। तो इसका स्प्रे आप कर सकते हैं। तो इन सारी बातों को आप अच्छे से समझ गए होंगे, अच्छे से जान गए होंगे, तो इसका नियंत्रण आप कर सकेंगे। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर करें, चैनल में नए हो तो लाल करके सब्सक्राइब का बटन नीचे आ रहा होगा उसे दबाकर बेल नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम, वंदे मातरम।